Hello friends, welcome back my YouTube channel. तो गैस आज हम यहाँ पर बनाएँगे बहुत ही प्यारा सा फुल घेर में कलीदार गाउन, जो कि लॉन्ग रहने वाला है। और यहाँ पर ये वाली जो साड़ी है, सिल्क कॉटन में साड़ी है मेरे पास। और यहाँ पर जो आप जानते हो, हाफ में इसका फुल एम्ब्रॉयडरी वर्क है और नीचे बॉटम पे इसका वर्क है। और यहाँ पर इसमें मेरे साथ ब्लाउज भी दिया है, साथ ही यानी कि जो ये ब्लाउज़ का कपड़ा है गैस, इसमें से हम इसकी डिज़ाइन बनाने वाले हैं, जो कि हम यहाँ पर इसको डिज़ाइन में काम में लेंगे। अब हम इसको एक तरफ़ रखेंगे और ये जो कॉटन वाला फैब्रिक है, इसको मैंने लिया है यहाँ पर पाँच मीटर, यानी कि हमारे साड़ी की लेंथ भी पाँच मीटर है और ये वाला फैब्रिक भी मैंने पाँच मीटर लिया है। मैंने इसको सिंगल ही लिया है, अस्तर डबल अस्तर नहीं लिया है, क्योंकि साड़ी का जो मोटा कपड़ा है इस वजह से मैंने यहाँ पर कॉटन वाला फैब्रिक लिया है। अब इसमें से हमें चोली जितना कपड़ा इसमें से निकाल लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने चोली के लिए कपड़ा निकाल लिया है। लेंथ में मैंने यहाँ पर लिया है उन्नीस इंच, यानी एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने यहाँ पर पहले से ले लिया है कटिंग के लिए। और यहाँ पर साढ़े सोलह इंच में इसकी विड्थ ली है। तो कटिंग के लिए मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा ले लिया है दोनों पार्ट में और इधर से ओपन वाली साइड है तो ये फोर फोल्ड में है और इधर से बंद वाली साइड है जो मैंने यहाँ पर अलग अलग करके फोल्ड करके इसको बिछा दिया है। ऊपर से हमें शोल्डर का जितना आ रहा है उसका हाफ़ करते हुए यहाँ पर मार्किंग करनी है। मैंने साढ़े सात इंच पे मार्किंग की है और आर्मोल के लिए भी हम यहाँ पर सात इंच पे मार्किंग करनी है। अगर आपको आर्मोल निकालना नहीं आता है तो जितना आपका चेस्ट आ रहा है उसको छः से डिवाइड कर दो, आपका आर्मोल का मेज़रमेंट निकल जाएगा। अब यहाँ पर इस तरीके से बॉक्स बना लेंगे। अब यहाँ पर हमें लगाना है चेस्ट का फोर्थ पार्ट। तो चेस्ट का जितना फोर्थ पार्ट आ रहा है उसका हम यहाँ पर मेज़रमेंट लगाएँगे और यहाँ पर टू इंच लूजिंग का देंगे। अब ऊपर से हमें लेंथ नापनी है चोली की। तो सबसे पहले हमें शोल्डर का डाउन वाला हिस्सा हमें यहाँ पर निशान लगा देना है, कितना शोल्डर डाउन करना है और यहाँ से लेंथ हमें रखनी है पंद्रह इंच और हमें यहाँ पर कटिंग के लिए लेना है यहाँ पर साढ़े सोलह इंच, यानी एक्स्ट्रा हमें डेढ़ इंच लेना है, जो कि सिलाई में जाने के बाद हमारे पंद्रह इंच लेंथ में रहेगा। अब नीचे से वेस्ट का हमें फोर्थ पार्ट लेना है, प्लस टू इंच लूजिंग का ऐड करना है और साथ ही दो इंच हमें यहाँ पर टक्स के लिए ऐड करना है। अब इन निशानों को इस तरीके से मिला देंगे और एक सीधी लाइन बना देंगे। अब नेक की हमें ऊपर से तीन इंच पे विड्थ लिए, लेंथ मैंने लिए यहाँ पर छः इंच और नीचे से हमें साढ़े सवा तीन इंच यहाँ पर नेक की विड्थ लेनी है। आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। अब यहाँ से इस तरीके से गोलाई लगा देंगे, आपको जैसी डिज़ाइन चाहिए आप नेक पे यहाँ पर डिज़ाइन ड्रॉ कर सकते हो। आप इस तरीके से यहाँ पर गोलाई लगा दी है और यहाँ से शोल्डर भी डाउन कर लेंगे इस तरीके से। अब इधर से मेरे पास फ्रेंच कर्व था तो मैं इसी से यहाँ पर आर्मोल का शेप लगाऊँगी। अगर आपके पास नहीं है आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर लगा सकते हो। तो इस तरीके से मैंने फ्रंट और बैक के लिए यहाँ पर गोलाई लगा दी है। अब जब हम इसकी कटिंग करेंगे तो हम बैक वाले गोलाई से ही कटिंग करेंगे। तो अब हम दोनों पार्टों को बराबर से कट कर लेते हैं, क्योंकि आगे पीछे का गला मैंने सेम रखा है इसलिए मैं बराबर ही कट कर रही हूँ। अब फ्रंट गोलाई की भी हम यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारे दोनों पार्ट कट होके रेडी हो चुके हैं।
अब हमें इन दोनों पार्ट को जो हमारा साड़ी वाला फैब्रिक है, इस पर भी कट करना है, जो कि हम पल्लू वाली साइड से ही स्टार्ट करेंगे इसकी कटिंग करना। और जो पल्लू वाली साइड होती है गैस ये पूरी भरी हुई होती है वर्क में, ये देखिए। तो यहाँ से पहले हम चोली का जितना कपड़ा चाहिए उतना पहले हम निकाल लेंगे, उसके बाद जो बचेगा उसमें हम कलियाँ लगाएँगे। तो यहाँ देखिए मैंने दो फैब्रिक निकाल लिए हैं फ्रंट और बैक के लिए, और मैंने यहाँ पर गले की और आर्मोल की कोई गोलाई नहीं लगाई, चौक और कपड़ा इसका कट किया है। अब ये जो बचा हुआ फैब्रिक है, यानी कि जो बची हुई साड़ी है, इसमें ये आप देख सकते हो सवा दो मीटर ऊपर की तरफ़ वर्क आता है, पल्लू की तरफ़ से फिर भी इसमें कपड़ा बच गया है। अगर हम इसमें बंद कली की जो कलियाँ कट करेंगे बंद कली वाली तो उसमें ये वाला फैब्रिक जो है डिज़ाइन वाला पूरा एक तरफ़ आ जाएगा तो हम इसकी पूरी एंड तक कलियाँ कट करेंगे। तो सबसे पहले साड़ी की कितनी लेंथ है वो हम नाप लेंगे। अगर आपने लेंथ कम पड़ेगी तो हम बॉर्डर नहीं निकालेंगे, अदरवाइज़ अगर लेंथ हो जाएगी अपनी तो यहाँ पर बॉर्डर निकाल देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने सोलह इंच मैंने माइनस कर दिया है चोली के लिए, और जितनी हम मुझे यहाँ पर लेंथ चाहिए उससे मैंने एक से दो इंच एक्स्ट्रा यहाँ पर लिया है नीचे की तरफ़ से। तो यहाँ पर मेरी कंप्लीट लेंथ निकल जाएगी। तो मैं पहले दोनों तरफ़ से इनके बॉर्डर को निकाल दूँगी, साड़ी वाले बॉर्डर को। अगर आपके लेंथ नहीं हो तो आप बॉर्डर को नहीं निकालें, पहले नाप लें। अब इस तरीके से मैंने साड़ी को फोल्ड करके बिछा दिया है और ये कम से कम मैंने सोलह तह में बिछाया है। ये हमारी जो सोलह कलियाँ कट होके रेडी होगी यहाँ पर, ये देखिए। अब कलियाँ कैसे कट करनी है, आपकी वेस्ट को नाप लेना है। वेस्ट है यहाँ पर हमारी अड़तीस इंच है, तो अड़तीस में हम सोलह से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पर हमारा जितना आएगा उतना हम यहाँ पर कलियों में ऐड करेंगे। तो यहाँ सोलह से डिवाइड करने के बाद मेरे पास यहाँ पर आ रहा है two point three seven five. ये देखिए, तो हम इसको मान के चलेंगे ढाई इंच। तो यहाँ पर ढाई इंच के समथिंग मैं इसको ले लूँगी। तो यहाँ पर ढाई इंच में हमें सबसे पहले इसका सेंटर नाप लेना है। तो यहाँ पर इसकी चौड़ाई आ रही है दस इंच। अब इसको हाफ करेंगे तो यहाँ पर आ रहा है पाँच इंच। तो सेंटर हमारा पाँच इंच पे आ गया है। अब यहाँ पर ढाई इंच का हम हाफ करेंगे, जो हमने सेंटर पर निशान लगाया है, जितना ढाई इंच का हाफ आ रहा है उसको हम दोनों तरफ़ आधा आधा इंच इस पर लगा देंगे। इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे जो हमारा सेंटर का पॉइंट है उससे। अब इससे मैंने यहाँ पर मार्किंग कर ली है, देखिए ढाई इंच आ रहा है। अब यहाँ से जो एक्स्ट्रा पॉइंट है, यानी साइड से भी हमें एक एक इंच एक्स्ट्रा और मार्किंग करनी है, जो कि हमारे कलियों में सिलाई में जाएगा। तो उसका भी हमें फैब्रिक पहले से यहाँ पर मार्किंग कर लेना है। अब यहाँ से हमें तिरछी कलियाँ लगानी है, तो यहाँ से ऊपर से स्टार्ट करेंगे। हम पहले इंच टेप को यहाँ से ऊपर से रखेंगे और इस तरीके से यहाँ पर मार्किंग करना शुरू करेंगे। यहाँ पर इस तरीके से तिरछा तिरछा इस तरीके से लाइन को लेते जाएँगे और कली के जैसे हम यहाँ पर इसकी मार्किंग कर लेंगे। एंड तक हमें इस पर मार्किंग नहीं करनी, ये देखें, वरना नीचे से भी हमारी कलियों की जो चौड़ाई वो कम हो जाएगी। अब इस तरीके से इसको कटिंग करना है।
तो जहाँ तक हो सके वहाँ तक इस तरीके से तिरछा तिरछा कट करते जाना है और जहाँ तक हमारा बंद हिस्सा आ जाएगा कली का नीचे की तरफ़ से, उसको हम इस तरीके से कट करके ओपन कर देंगे। तो ये दोनों साइड की कलियाँ हमारी ओपन हो जाएगी और बिल्कुल एंड तक हमारी कलियाँ कट करके रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए ये हमारी कलियाँ बन चुकी है। अब यहाँ पर ये देखिए जो फुल एम्ब्रॉयडरी वाली कली है पूरी, ये हमारे पास चार कली निकल के आई है इसकी और टोटल हमारी जो कलियाँ है वो पूरी सोलह है, यानी कि दो पैनल तैयार होंगे तो हमारे आठ आठ कलियाँ इसमें आएगी दोनों पैनल पे। तो फ्रंट वाले पैनल पे हम जो फुल एम्ब्रॉयडरी वाली कली है उसको लेंगे एक कली उसको और एक कली खाली वाली, तो चार कली इसकी और चार कली खाली वाली आ जाएगी तो आठ जो फ्रंट का पैनल रहेगा वो आठ कलियों का बन जाएगा। और जो बैक वाला पैनल रहेगा वो भी आठ इंच आठ कलियों का बन जाएगा। अब यहाँ पर मैंने ऐसे ही कॉटन वाले फैब्रिक की भी छः कलियाँ कट कर लिए, ये देखिए। तीन तीन कलियाँ हम दो पैनल तैयार करेंगे। अब हम इनको एक साइड पर रखेंगे और यहाँ पर हमें चोली वाले हिस्से को रेडी करना है। तो सबसे पहले हमें बैक वाला हिस्सा रेडी करना है। तो बैक वाले हिस्से को इस तरीके से ओपन करना है और यहाँ से गले की यहाँ से हम इसको सिलाई लगा देंगे। और उसके बाद हमें फ्रंट वाला हिस्सा लेना है। हमें यहाँ पर सबसे पहले कॉटन वाले फैब्रिक को लेना है, तो इस पर हम पहले डिज़ाइन बना लेंगे, उसके बाद हम इस पर सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ से जो हमारा नेक वाला हिस्सा है उससे आधे से भी आधा इंच नीचे की तरफ़ मार्किंग करते हुए इस तरीके से वी शेप में यहाँ पर एक डिज़ाइन बनाएँगे, मार्किंग करेंगे यहाँ पर पहले उसकी। तो इस तरीके से इसकी मार्किंग कर लेंगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अभी जो हमने कट किया है अंदर का फैब्रिक इसको संभाल के रखेंगे, क्योंकि बाद में इसमें इसी के बराबर का कपड़ा लेते हुए डिज़ाइन के लिए और इसके मेज़रमेंट का हम कट कर लेंगे। अब हमें यहाँ पर मेन फैब्रिक पर रखना है और दोनों पार्ट को इस तरीके से रखते हुए और इसके भी हम गले गले पर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से एक एक सिलाई लगा देंगे इस पर। तो यहाँ पर ये देखिए गाइस, मैंने इस पर सिलाई लगा दी है और बैक वाले हिस्से पर भी सिलाई लगा दी। अब हम इसको पलटेंगे। अब पलटने के बाद इस पर भी इस तरीके से यहाँ पर एक नेक पे ऊपर फिनिशिंग की एक सिलाई और लगा देंगे। और फ्रंट वाला जो हमारा हिस्सा है, यानी कि जो फ्रंट वाला चोली का पार्ट है, उस पर हमें पहले नेक वाले हिस्से पर सिलाई नहीं लगानी है। पहले हमें जो अंदर हमने फैब्रिक यहाँ पर कट किया था उसकी डिज़ाइन हमने यहाँ पर बना के रेडी कर ली थी। तो ये देखिए गैस, मैंने यहाँ पर पहले यहाँ पर जब हम सिलाई लगाएँगे तो ये वाली जो पट्टी मैंने यहाँ पर कट की थी उसी ब्लाउज़ के फैब्रिक में से मैंने ये पट्टी कट कर ली है। ये देखें, अब इसी के ऊपर पहले हम इसको रखेंगे, फिर ऊपर से हम एक नेक पर सिलाई लगाएँगे इस तरीके से। तो नेक पर बिल्कुल एक पैर की सिलाई लगा देंगे तो ये भी साथ में यहाँ पर अटैच हो जाएगी। तो यहाँ पर ये देखिए दोनों वाले इससे मैंने रेडी कर लिए, फ्रंट और बैक, और साथ ही मैंने साइड की फिनिशिंग भी कर दी है और कच्ची सिलाई से इनको अटैच भी कर दिया है।
अब हम इसको पलटेंगे। पलटने के बाद जो हमने यहाँ पर टक्स के लिए मार्किंग कर ली है मैंने तो ये जो हमारा फ्रंट वाला टक्स है, यानी फ्रंट वाला पॉइंट है, जो कि सेंटर पॉइंट है, वहाँ से मैंने चार इंच दूरी पे और साढ़े पाँच इंच ऊपर की लेंथ पे मैंने यहाँ पर टक्स का निशान लगाया है और बस्ट पॉइंट मैंने यहाँ पर लिया है साढ़े ग्यारह इंच। फ्रंट पे भी मैंने साढ़े ग्यारह इंच बस्ट पॉइंट लिया है और यहाँ से मैंने साढ़े चार इंच पे दूरी पे निशान लगाया है सेंटर पॉइंट से और ऊपर से भी मैंने साढ़े पाँच इंच, क्योंकि आधा इंच हमारा सिलाई में चला जाएगा तो हम पाँच पाँच इंच पे हमारा टक्स रह जाएगा। और साइड से मैंने आधा आधा इंच चौड़ाई में ये टक्स लिए हैं। अब इनको हमें कंप्लीट कर लेना है इस तरीके से सिल के। तो देखिए दोनों पार्ट हमने यहाँ पर रेडी कर लिए हैं। अब हमने यहाँ पर फ्रंट पार्ट पे ये जो हमारे साड़ी में पल्लू पे निकले थे ये वाले टसल्स तो मैं इनको भी यहाँ पर यूज़ में लूँगी। तो जब पहले से मैंने यहाँ पर साढ़े तीन तीन इंच पे मार्किंग कर दी है, इस तरीके से देखो तीन जगह पे मैंने यहाँ पर मार्किंग की है और जो ये टसल्स थे यहाँ पर दो दो टसल्स मिलाते हुए इनको यहाँ पर सुई धागे की मदद से इनको टक कर देना है और यहाँ पर ऊपर से एक फैब्रिक बटन भी इसमें अटैच कर देंगे और जो नीचे की जगह बचेगी वो सिलाई में हमारा इसमें चला जाएगा। अब यहाँ पर फैब्रिक बटन है तो इस पर ऊपर से इसको लगाते हुए और इनको यहाँ पर इसमें अटैच कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए ये डिज़ाइन हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है, बहुत ही प्यारी लग रही है। अब यहाँ पर शोल्डर के यहाँ से दोनों हिस्सों को हम जॉइंट कर लेंगे। इसके बाद हमने यहाँ पर जॉइंट कर लिया है और अब हम यहाँ पर इसकी स्लीव्स की पैटर्न को तैयार करेंगे। तो पहले हम कलियाँ यहाँ पर तैयार करेंगे। तो कलियाँ कैसे तैयार करनी है मैं आपको दिखा देती हूँ। बिना इंटरलॉक मशीन के भी आप कली को बिल्कुल फिनिशिंग के साथ में कैसे सिलेंगे तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर पहले फ्रंट पैनल इस तरीके से तैयार करना है, एक हमारे फुल एम्ब्रॉयडरी वाली और एक खाली वाली कली, इस तरीके से हमें आठ कलियाँ रेडी करनी है। तो यहाँ पर ये देखो दोनों कलियों का हिस्सा है जो हमें फ्रंट वाला लेना है और फ्रंट वाले हिस्से पर ही यानी सीधी साइड पर ही हमें पहले एक कच्ची सिलाई लगानी है। अब हम इसको इस तरीके से पलटेंगे। जो हमने पहली सिलाई लगाई उसको इस तरीके से थोड़ी दूरी पर सिलाई लगाएँगे ताकि जो अंदर की सिलाई वो इसके अंदर ही कवर हो जाए, बाहर इसके धागे नहीं निकलेंगे। तो ये देखिए फिनिशिंग के साथ में हमारी कलियाँ यहाँ पर जुड़ के रेडी हो गई है। बिल्कुल इंटरलॉक की ज़रूरत नहीं है गाइस यहाँ पर। और यहाँ पर बैक वाला हिस्सा है और ये वाला फ्रंट वाला हिस्सा है, तो आप खुद यहाँ पर देख सकते हो कितनी फिनिशिंग के साथ में ये वाली कलियाँ हमारी जुड़ चुकी है। अब यहाँ पर मैंने दो पैनल तैयार कर लिए हैं। ये देखिए ये हमारा फ्रंट पैनल है जो कि यहाँ पर मैंने कॉटन वाला जो यानी कि फैब्रिक है वो भी मैंने यहाँ पर रेडी कर लिया है। दोनों पार्टी यहाँ पर रेडी कर लिए हैं। नीचे की तरफ से भी मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। अब हमें यहाँ पर स्लीव्स को रेडी करना है। तो सबसे पहले मैंने स्लीव्स के लिए इस तरीके से कपड़ा कट कर लिया है और कपड़े की ये दो पट्टियाँ मैंने कट की है प्लेन वाली और जो लाइनिंग वाली है ये हमने यहाँ पर चार कलियाँ कट की हैं। अब इस तरीके से प्लेन वाली की तो इस तरीके से यहाँ पर प्लेट्स आएगी और जो ये चार कलियाँ हमने कट की है लाइनिंग वाली, इनको इस प्लेन वाली कली के यानी कि प्लेन वाली पट्टी के इस तरीके से दोनों साइड पे इनको अटैच करना है। दूसरी वाली को भी इसी तरीके से अटैच कर लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको सिल दिया है। अब मैं इसकी लेंथ फुल लेंथ में आपको दिखा देती हूँ। मैंने यहाँ पर फुल लेंथ इसकी ली है फिफ्टी थ्री इंच और जो अंदर की प्लेन पट्टी है उसकी चौड़ाई मैंने ली है यहाँ पर साढ़े आठ इंच और अंदर की इसकी लंबाई मैंने यहाँ पर ली है इस तरीके से छब्बीस इंच। दोनों पट्टियों की छब्बीस इंच है और जो हमारी लाइनिंग वाली पट्टी है इसकी मैंने लेंथ ली है यहाँ पर चौदह इंच, यानी कि चारों पट्टियाँ यहाँ पर चौदह चौदह इंच की है। तो टोटल लेंथ आप देख सकते हो कितनी हुई है। अब यहाँ पर जो सेंटर पॉइंट मैंने यहाँ पर लगाया है इसी तरीके से मैं प्लेट बनाए, जहाँ तक यहाँ पर जॉइंट आ रहा है वहाँ तक हम इसके प्लेट लेना है। तो इस तरीके से यहाँ पर प्लेट बनाते जाएंगे। तो सबसे पहले इस तरीके से यहाँ पर जो हमने सेंटर पॉइंट का यहाँ पर नोचेस लगा दिया है, अब इस तरीके से प्लेट बनाना है। जहाँ तक हमारा जॉइंट आ रहा है वहाँ तक इस तरीके से प्लेट बनाते जाएंगे। तो इस साइड की प्लेट हम अपने से आगे की तरफ फोल्ड करेंगे इस तरीके से। अब इस प्लेट में यहाँ पर एक सिलाई लगा देंगे। अब दूसरी साइड से भी हमें प्लेट को उठाना है इस तरीके से और ये जो वाली आगे की जो प्लेट है वो अपनी तरफ फोल्ड होगी इस तरीके से और इसको भी वहाँ तक फोल्ड करना है जहाँ तक इस पर दूसरी वाली पट्टी अटैच हो रही है उसके जॉइंट तक। तो इस तरीके से इसको भी यहाँ तक प्लेट को यहाँ पर बिल्कुल प्लेट्स को हम एक के ऊपर एक रखते जाना है और इनको जॉइंट करना है। तो यहाँ पर भी इस पर भी एक साइड से सिलाई लगा दी है। अब ऊपर के जो प्लेट्स का डायरेक्शन जैसा आ रहा है वैसे कि वैसे इनको सेट करते हुए ऊपर की तरफ से भी एक सिलाई लगा देंगे। सारी प्लेट्स को ऐसे ही जमाना है, जैसे ही इनका सेटअप हो रहा है वैसे ही इनको सेट करते हुए इन पर भी एक सिलाई लगा देंगे और दूसरी साइड का जो डायरेक्शन आ रहा है वैसे इनको फोल्ड करना है इस तरीके से और इनको भी सेम ऐसे ही यहाँ पर सिलाई लगाते हुए इनको भी अटैच कर देना है। तो हमारी स्लीव्स की ये वाली जो ऊपर की प्लेट्स है वो भी यहाँ पर अटैच हो जाएगी इस तरीके से। ये देखिए अभी हमारे ऊपर प्लेट वाला हिस्सा रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर मैंने पेपर पे पहले से यहाँ पर डमी स्लीव्स कट कर ली है और ये मैंने स्लीव्स कट की है, यानी कि बॉटम को छोड़ते ऊपर वाली जो लेंथ है उसका मैंने यहाँ पर कटिंग किया है। नीचे हमारे स्लीव्स में बॉटम लगेगा तो उसकी लेंथ को मैंने माइनस करते हुए ही ऊपर पेपर को कटिंग किया है। अब इसको इस तरीके से पिन अप करते हुए और इस पर चारों तरफ एक कच्ची सिलाई लगा देंगे। जहाँ तक हमारे पेपर की स्लीव्स है उस पर हमें इस तरीके से सिलाई लगा देनी है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हमें यहाँ से कट कर लेना है। अब इसके बाद से इसको पेपर से अलग कर लेंगे। इस तरीके से पेपर को धीरे धीरे आराम से इसको पेपर को निकाल देंगे। और इसके बाद जो हमने यहाँ पर बॉर्डर तैयार किया था, तो मैंने यहाँ पर जो ये बॉर्डर लिया है ये मैंने दो लेस मिला के इस तरीके से डबल बार लेयर करते हुए इस बॉर्डर को चौड़ा बनाया है इस तरीके से। और नीचे की तरफ मैंने कॉटन वाला अस्तर यहाँ पर लगाया है और ऊपर से आयरन से सेट कर दिया है। अब यहाँ पर मैंने सेंटर का मार्किंग किया हुआ है, तो इसका स्लीव्स का और इसका सेंटर से सेंटर मिलाते हुए इसको पिन से सेट कर लेना है और यहाँ से इसके किनारे पर एक सिलाई लगा देंगे। जितना हमारा अंदर की तरफ फोल्ड होगा उतने पर ही हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है।
अब इसके बाद पलट कर ऊपर की तरफ़ से भी फिर से एक सिलाई लगा देंगे तो ये हमारा यहाँ पर इसके बॉर्डर रेडी हो जाएगा। तो इसी तरीके से हमें सेम दूसरी वाली स्लीव्स को भी रेडी करना है, जैसे कि मैंने इस वाली स्लीव्स को किया है। तो साथ ही मैंने यहाँ पर ये देखिए दूसरी वाली स्लीव्स को भी रेडी कर लिया है। अब हमें इस स्लीव्स के यहाँ पर जो सेंटर का है, यहाँ पर हमें कोई सा भी एक बटन लगा देना, फैब्रिक बटन। तो मैंने सेम रेड कलर का यहाँ पर फैब्रिक बटन लगाया है, जो कि हमने टसल्स बनाए और साइड से जो आप देख सकते हैं इसकी गोलाई भी मैंने कटिंग कर ली है फ्रंट और बैक की। अब हमें इसको चोली वाले हिस्से पर अटैच करना है तो फ्रंट की गोलाई देखते हुए हमें स्लीव्स को यहाँ पर अटैच करना है। तो दोनों स्लीव्स को मैंने यहाँ पर ये देखिए अटैच कर दिया है। अब हमें नीचे की तरफ़ से इस पर घेरा अटैच करना है। तो पहले हमने यहाँ पर फिटिंग की मार्किंग कर ली है, ये देखिए यहाँ पर हमारी फिटिंग की मार्किंग है और इसे एक इंच एक्स्ट्रा मैंने यहाँ पर लिया है, जो कि हमारा नीचे के घेरे का पॉइंट आएगा यहाँ पर इस तरीके से। तो ये जो हमारा घेरा है, पहले हमें कॉटन वाला घेरा लेना है, उसके बाद हमें जो साड़ी वाला फैब्रिक है उसको लेना है। पहले इन दोनों घेरे को इस तरीके से कमर के यहाँ से कच्ची सिलाई से अटैच कर देंगे ताकि सिलते टाइम ये इधर उधर ना हो और दोनों बराबर से सेट हो। तो पहले इन पर एक कच्ची सिलाई लगा देंगे, फिर उसके बाद इसमें अटैच करेंगे। तो ये देखिए मैंने इनको दोनों को अटैच कर दिया है। अब हम यहाँ पर कमर वाले हिस्से को यहाँ से चोली पर अटैच करेंगे। तो जो मैंने यहाँ पर पॉइंट बताया वहाँ से इसको रखना है नीचे के घेरे को और वहाँ से दूसरे पॉइंट तक हम इसको मिलाते हुए यहाँ तक इसको सिल देना है और हमें फ्रंट वाली चोली पर फ्रंट वाला पैनल ही यहाँ पर इसमें अटैच करना है। अब दूसरे वाले हिस्से को भी सेम वैसे ही जैसे मैंने पॉइंट का निशान लगाया था, यहाँ पर इस तरीके से मिलाते हुए इन पर भी सिलाई लगा देंगे। यहाँ तक ये देखिए, अब इस पर सिलाई लगा दिए गैस मैंने कमर के यहाँ से दोनों पार्ट को अटैच कर दिया है। अब सबसे पहले हमें नीचे से घेरे को अटैच जोड़ना है। तो सबसे पहले हमें जो साड़ी वाला घेरा है उसको जोड़ना है दोनों साइड से। इस वाली साइड से भी कमर के यहाँ से हमें इसको सिलाई लगानी है और नीचे तक इस पर सिलाई लगा देंगे। तो दोनों घेरों को मैंने यहाँ पर दोनों साइड से जोड़ दिया है। अब हमें बारी आती है साइड की पूरी टोटली ऊपर से नीचे तक की फिटिंग की। तो यहाँ से ऊपर से स्लीव से नीचे तक का जो कॉटन वाला हिस्सा है उसको हम यहाँ पर ज्वाइंट कर देंगे। तो ये मैंने फाइनल इस पर फिटिंग लगा दी है जितनी हमारी फिटिंग थी। अब नीचे से हमें यहाँ पर इस पर बॉर्डर लगाना है जो कि हमने स्लीव्स पे लगाया था। तो यहाँ पर ये देखिए वही वाला मैंने यहाँ पर लेस वाला इसी साड़ी का बॉर्डर यहाँ पर यूज़ में लिया है और साथ ही मैंने दो इंच चौड़ी मुकरम की पट्टी भी ली है। तो फाइनली गैस हमारा ये वाला गाउन बनकर तैयार हो गया है और बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही ब्यूटीफुल और डिज़ाइनर गाउन यहाँ पर बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए आप स्लीव्स का डिज़ाइन भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आई होप गाइस आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ऐसी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। और फाइनल लुक आप पहनने के बाद ये देख ही सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई यूज़फुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching my video guys.